युवराज की बात सुनकर सुहाना उन दोनों को देखते हुई कहती है मुझे नहीं पता लेकिन एक अंकल है जो इसी घर में रहते हैं उन्होंने एक बार मुझसे कहा क्या मैं उनके साथ बाहर घूमने चलू जब मैंने उन्हीं कहा कि मैं बाहर नहीं जाओंगी तो उन्होंने मेरा हाथ पकड़ लिया सुहाना की बात सुनकर युवराज अनिकेट को देखते हुए कहता है सुहाना किसकी बात कर रही है अंकल जहा तक मुझे ऐसा लग रहा है सुहाना अंकल उनी को कह सकती जो हमारे पापा के उम्र के है युवराज की बात सुनकर अनिकेट हैरान होकर कहता है हमारे घर में ऐसा एक ही इनसान है जो पार्टी में जाता है और वह है मानव भाई आपको तो पता ही है नीतु चाची के बेटे मानव भाई ज्यादातर वाफिस न आ कर पार्टी शार्टी करते रहते हैं अनिकेट की बात सुनकर युवराज गेहरी सांस लेकर कहता है तुमने सही कहा हो सकता है सुहाना उसे अंकल कह रही हो अगर ऐसी बात है तो तुम मानव को वनिंग दे देना और उसे कह देना सुहाना से दूर रहे। उन दोनों को बात करते हुए देखकर सुहाना एक नजर उन दोनों को देखी। फिर जल्दी से सोफए पर जाकर बैठ गई, क्योंकि अब उसे अनिकेत का आया हुआ पेस्ट्री खाना था। जैसे ही उसने पेस्ट्री खोला उसका नजर दब्बे के अंदर पाइनेपल पेस्ट्री पर गया. उस पेस्ट्री को देखते ही सुहाना खुश होकर कहती है अरे वाह ये तो मेरा मनपसंद पेस्ट्री है. ये कहकर सुहाना पैस्टी जल्दी जल्दी खाने लगी. अनिकेट यह देखा तो वह खुश होकर युवराज को देखने लगा. वहीं युवराज ने जब सुहाना को देखा तो अचानक से उसका नजर सुहाना के हाथों पर गया. जहां से खून निकलकर आ रहा था. यह देखते ही युवराज की आईखे चोटी हो गई. वह बिना समय गवाय तुरंट सुहाना के पास आकर उसके बगल में बैठा सुहाना ने जब देखा युवराज उसके पास आया है तो वह जल्दी से अपने पेस्ट्री को छुपाने लगी यह देखकर युवराज उसे देखकर कहता है मैं तुम्हारा पेस्ट्री लेने नहीं आया हूँ तुम्हें इतना गहरा चोट लगा है और तुम्हें इस बात की खबर भी नहीं है तुम्हारे हाथों से लगातार खून बह रहा है और तुम हो की आराम से पेस्ट्री खा रही हो युवराज की बाते सुनकर सुहाना का नजर अपनी चोट पर गया जहां से लगातार खून बहे जा रहा था ये देखकर सुहाना युवराज को देखकर हस्ते हुए कहती है ये चोट मुझे तो पता भी नहीं चला ये कब लगी शायद पौदे लगाते समय लग गई होगी ये कहकर सुहाना ने युवराज को इगनोग किया फिर चुपचाप अपना पेस्ट्री खाने लगी वही जब अनिकेट ने भी देखा सुहाना को चोट लगा है तो वह जल्दी से उन दोनों के पास आया युवराज ये देखकर हैरान था इतना गहरा चोट लगने के बावजूग भी सुहाना बड़े आराम से पेस्ट्री खा रही है शायद इस जगह पर नंदिनी या फिर कोई और लड़की रहती तो अब तक घर को सर पर उठा लेती दर्द से रोना शुरू कर देती लेकिन सुहाना तो किसी को कुछ बोली तक नहीं ये सोचकर युवराज अपने भाय अनिकेट को देखते हुए कहता है मुझे एक बात समझ नहीं आ रहा है इतना गहरा चोट लगने के बाद भी सुहाना को दर्द क्यों नहीं हुआ जहां तक मुझे लग रहा है ये चोट सुहाना को तब लगी होगी जब हम उसके पास थे लेकिन उस समय अगर किसी को चोट लगे तो वह तुरंक दर्द से चीखने लगता है पर सुहाना ने एक उफ तक नहीं की युवराज की बात सुनकर अनिकेट सुहाना को देखकर वह कहता है आप सही कह रहे हो भाई मुझे भी ऐसा ही लग रहा है वैसे हो सकता है उस समय भाभी को दर्द महसूस नहीं हुआ होगा लेकिन अभी उनको चोट लगी है आप उनकी चोट पर दवाय लगा दो मैं अभी मेडिकल बॉक्स लेकर आता हूँ ये कहते ही अनिकेट जल्दी से टेबल पर रखे मेडिकल बॉक्स को लाकर युवराज को दे दिया अनिकेट के लाए हुए मेडिकल बॉक्स को लेते हुए युवराज ने अनिकेट से कहता है ठीक है मैं तब तक इसको पट्टी कर देता हूँ तुम किचन में जाकर कुछ टिशू पेपर लेकर आओ क्योंकि मेरे कमरे में टिशू पेपर खत्म हो चुके है ये लड़की पेस्ट्री खाखा कर खुद के साथ अब मेरे घर को भी गंदा करेगी युवराज की बात सुनकर अनिकेट हसते हुए कहता है अरे भाई आप भी न अगर भावी को इतना ही मन है पेस्ट्री खाने का तो उन्हें अच्छे से खाने दो घर में नौकर है मैं उन्हें कमरे में भेज दूंगा वो सफाई कर देंगे ये कहकर अनिकेट से जल्दी से वहां से चला गया जब युवराज ने देखा उसका भाई वहां से चला गया तो वह एक नजर सुहाना को देखा जो खुश होकर अपना पेस्ट्री खा रही थी फिर उसके हाथों को पकर कर उसके चोट को देखने लगा उसके हाथों से खून गिरते हुए उसे कपड़े पर भी गिर रहा था ये देखकर युवराज ने सुहाना को देखा वही जब सुहाना ने देखा युवराज उसे ही देखे जा रहा है तो वह मुस्कुराते हुए कहती है अरे मैंने कहा ना आप फिकर मत करो ऐसी चोट मुझे लगती रहती है जब मैं चोटी थी ना तो मेरी मम्मी भी मुझे ऐसे ही चोट देती थी मेरे बॉड़ी पर बहुत जगह पर अभी भी निशान बने हुए है लेकिन मैं उसको चुपा कर रखती हूँ मैं नहीं चाहती हूँ किसी को भी वह निशान दिखाई दे जिसको मैं अच्छे से जानती हूँ जिसके पास मुझे रहने से अच्छा लगता है मैं उन्हीं को ये सारी बाते बताती हूँ सुहाना की बात सुनकर युवराज ने एक चैन की सांस ले फिर वह उसके हाथों को रूई साफ करते हुए। उसके चोट पर दवाई लगाते हुए कहता है। अच्छा तो इसका मतलब यही है कि तुम मेरे पास रहकर अच्छा फिल करती हो। तुम ही मेरे पास रहने में अच्छा लगता है तभी तो तुम मुझे ये सब बाते बता रही हो वरना तुम भी मुझे नहीं बताती। युवराज की बात सुनकर सुहाना बच्चों की तरह खिलखिला करका हस्ते हुए कहती है अरे मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि आप मेरे पती हो ना दादी ने कहा है कि जो भी बात हूँ वह सबसे पहले अपने पती को बताना चाहिए युवराज ने जब सुहाना की बातों को सुना तो वो कन्फ्यूज होकर कहां अच्छा ऐसी बात है तो जब तुम्हीं चोट लगी तब तुमने मुझे क्यों नहीं बताया अगर तुम मुझे उस समय बता देती तो तुम्हारा चोट इतना गहरा नहीं होता मैं तुरंट तुम्हारे चोट पर दवाय लगा देता युवराज की बात सुनकर सुहाना मुँ बनाकर कहती है लेकिन मैं आपको कैसे बताती मुझे खुद भी पता नहीं चला मुझे चोट कब लग गया वह तो आपने जब कहा तब मैंने देखा सच में मैं सच कह रही हूँ मुझे नहीं पता चला बच्पन में जब मम्मी मुझे मारती थी तब मुझे पता चलता था लेकिन धीरे धीरे उसके बाद मुझे कोई भी चोट लगती थी तो पता नहीं चलता था और वह खुद ही ठीक हो जाता था मैं उस समय ना कोई cream लगाती थी ना कोई दवाई लगाती थी और ना ही कोई दवाई खाती थी सुहाना की बात सुनकर युव्राज हैरान कर कहता है ये क्या बात हुई तुम कोई robot थोड़ी हो जो तुम्हें चोट लगेगा दर्द नहीं होगा इंसान का जो बॉडी होता है वो इंसान खुद में फील करता है जब तुम्हें चोट लगा होगा तो थोड़ा सा ही दर्द महसूस हुआ होगा युबराज की बात सुनकर सुहाना हसते हुए कहती है नहीं मुझे बिल्कुल भी दर्द नहीं हुआ आपको पता है मैं दूसरों को दर्द में देखकर दरने लगती हूँ मैंने जो ओफिस में देखा कैसे उन आंटी को चोट लगा तो मैं दर गई थी मैं किसी को अगर चोट में देखती हूँ न तो मुझे ऐसा लगता है जैसे वह चोट मुझे लगी हो किसी दूसरे को चोट में देखकर मुझे दर्द होता है लेकिन जब मैं खुद चोट में रहती हूँ तो मुझे दर्द बिल्कुल भी नहीं होता सोहाना की बाते सुनकर युवराज काप सर घूमने लगा था उसे समझ नहीं आ रहा था सोहाना आखिर है क्या चीज इतनी कमजोर लड़की होने के बावजूद भी उसे दर्द महसूस नहीं होता है इतना गहरा चोट लगने पर आजकल की लड़किया तो कुरा घर तो उठा लेती है यहां तक की तुरंथ हॉस्पिटल तक चली जाती है लेकिन सुहाना एक ऐसी लड़की है जो चोट लगने के बाद भी उसे खुद भी पता नहीं चला उसे चोट लगा है यह सोचकर युवराज ने जल्दी से उसके हाथों पर दवाय लगाया फिर पटी करने के बाद मेडिकल बॉक्स को बंद करने के बाद सुहाना को देखते हुए कहता है बद तुम अब यहां सोफे पर सो सकती हो और हां सोने से पहले एक बार खुद को साफ कर लेना क्यूंकि तुम्हारे कप्टों पर पेस्ट्री लगा है युवराज की बात सुनकर सुहाना एक नजर खुद को देखी फिर अपना पूरा पेस्ट्री खत्म करने के बाद अपनी जगह से उठते हुए कहती है मुझे पता है इसलिए तो मैंने सोचा पहले मैं अपना पूरा पेस्ट्री खत्म करूंगी ये कहकर सोहाना बात्रूम की तरफ जाने लगी जब युवराज ने ये देखा तो वो चुपचाप अपने बैट पर जाकर बैग गया युवराज के मन में अभी सोहाना के बारे में ही ख्याल आ रहे थे वो सोहाना को लेकर बहुत कन्फ्यूज हो रहा था सोहाना बिजनेस के बारे में बहुत अच्छी से जानती है ये बात उसे पता है सोहाना इतना इंटेलिजेंट कैसे हैं लेकिन उसे यह समझ नहीं आ रहा था आखिर इतना कुछ हो जाने के बाद भी सोहाना कुछ रियक क्यों नहीं करती है जब कोई खुशी की बात आती है तो वह उस चीज को एकस्ट नहीं करती है बाहर जाने से दर्ती है लोगों को देखकर दर्ना शुरू हो जाती है दूसरों को दर्द में देखकर खुद दर्द महसूस करती है ये सब सोचकर युवराज ने गहरी सांस लिया तभी सोहाना अपने कपड़े बदल कर वापस से कमरे में आई कमरे में आने के बाद सोहाना ने युवराज को देखा युवराज को देखने के बाद सुहाना चुपचाप उसके पास आई फिर उसके बगल में बैट पर जाकर बैट गई युवराज ने जब यह देखा तो उसकी बोहे सिकुर गया क्योंकि उसने सुहाना से कहा था सोफे पर जाकर सोने को लेकिन सुहाना उसके बैड पर आकर सो रही थी ये देखकर युगराज गुस्से में कहता है मैंने तुम ही कहा था सोफे पर सोने को तुम मेरे बैड पर क्यों सो रही हो क्या मैंने तुम ही कहा यहां सोने के लिए युवराज की बात सुनकर सुहाना एक नजर उसे देखी फिर मुस्कुराते हुए कहने लगी नहीं आपने नहीं कहा लेकिन कल भी तो मैं आपके साथ सो रही थी तब आपने मुझे कुछ नहीं कहा फिर अभी क्यूं कह रहे हो सुहाना की बात सुनकर युवराज उसे देखकर बुस्से में कहा अभी मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अभी मैं सोया हुआ नहीं हूँ तल गहरी नींद में होने की वज़र से मुझे पता नहीं चल पाया और जब मैं सुबह उठा तो मैंने देखा तू मेरे बगल में सो रही हो लेकिन इसका मतलब यह नहीं मैं तुम्हें हर समय अपने ही कमरे में रखकर अपने ही बैट पर सोने को कहू तुम जाकर सोफे पर सोजाओ मुझे बहुत नींदा रही है ये कहकर युवराज ने एक नजर सोहना को देखा युवराज की बात सुनकर सुहना बैट से उठी फिर चुपचाप सोफे पर जाकर बैट गई यह देखकर युवराज ने गहरी सांस लिया वो सुहाना को बैट से हटाना नहीं चाहता था लेकिन वह सुहाना के साथ सोना भी नहीं चाहता था ये सोचकर उसने कमरे की लाइट को बंद किया फिर अपने बैट पर आराम से लेटने के बाद अपनी आखों को बंद कर लिया कमरे की लाइट बंद हो चुकी थी ये देखते ही सुहाना टेबल पर रखे छोटे से लाइट को ओन करने लगी लेकिन वह लाइट ओन नहीं हो रहा था ये देखकर सुहाना को अब दर लगने लगा लाइट को ओन ना होते हुए देखकर वह जल्दी से सोफेर से उठकर बैठ गई फिर सामने की और युवराज को देखने लगी युवराज की आँखे बंद थी लेकिन वह अभी सोया हुआ नहीं था जब उसके कानों में किसी के लंबी-लंबी सांसे लेने की आवाज आई तो वह जल्दी से अपनी आँखों को खोला तो उसने देखा सोहाना सोफे पर बैठी हुई है ये देखकर युवराज ने अपने कमरे की लाइट को ओन किया जैसे ही कमरे का लाइट ओन हुआ युवराज का नजर तुरंट सोहाना पर गया जो डर की वज़े से सोफे के एक कोने को पकल कर बैठी हुई थी सोहाना को ऐसे दरे सह में बैठे हुए देखकर अचानक से युवराज को याद आया अंधेरे में रहने की वज़े से सोहाना को दर लगने लगता है ये सोचकर युवराज अपने जगल से उठकर सोहाना के पास आया सोहाना सुबक के कोने में बैठी हुई थी जब उसने देखा युवराज उसके पास आ गया है तो वह जल्दी से युवराज के पास जाकर उसको कसकर गले लगा ली वही जब युवराज ने ये देखा तो उसके हाथ हवा में ही रुक गए वो सोहाना को खुद से दूर नहीं किया था वो जानता था इस समय सोहाना काफी डरी हुई है क्योंकि अंधेरे से सोहाना को फोबिया है जिस वजह से सोहाना को इस समय कुछ भी कहना सही नहीं होगा ये सोचकर थोड़ी देर के लिए युवराज ने सोहाना को ऐसे ही गले लगा कर रखा जब 10 मिनट बीट गए तब युवराज ने देखा सोहाना अभी तक उससे दूर नहीं हुई है तो वो सोहाना को खुद से दूर करके कहा मैं तुम आरे लिए लाइट रख वाया था तो तुमने उसे आन क्यू नहीं किया युवराज की बात सुनकर सोहाना गरते हुए कहती है लाइट आन कर रही थी लेकिन वो आन नहीं हो रहा है मेरा यकीन कीजिए मैं कोशिश कर रही थी पर वहौन ही नहीं हो रहा मुझे बहुत दरलग रहा है मैं यहाँ पर नहीं सोंगा आपके पास सोना है आपके साथ रहना है वरना वह मुझे लेकर चला जाएगा मैं आपके साथ रहूंगी ये कहते कहते सुहाना वापस से युवराज को कसकर गले लगा ली सुहाना के बरताव को देखकर युवराज को अजीब लगा सुहाना की बातों से ऐसा लगा जैसे बच्पन में कोई उसे लेकर जाता था ये सोचकर युवराज ने टेबल पर रखे लाइट को देखा लाइट ओन के बटन ओन थे लेकिन लाइट ओन नहीं हुआ ये देखकर वह समझ गया सुहाना सही कह रही है ये सोचते ही युवराज ने एक चैन की सांस लेकर सुहाना को खुद से दूर करके कहा देखो तुम है अगर मेरे साथ सोना है तो ठीक है चलो लेकिन तुम मेरे करीब नहीं आओगी युवराज की बात सुनकर सुहाना जल्दी से उससे दूर हुई फिर अपने आंसों को साफ करके कहने लगी हाँ मैं आपसे वादा करती हूँ मैं आपके पास नहीं आओंगी लेकिन मुझे आपके पास ही रहना है ये कहते ही सुहाना बिना युवराज की बात सुने जल्दी से बिस्तर पर जाकर लेट गई सुहाना को बच्चों जैसी हरकत करते हुए देखकर युवराज ने पहले तो अपने सर को जटका फिर अपनी जगल से उठकर वापस से बैट के पास आया उसे सुहाना का बरताव काफी अजीब लग रहा था कभी-कभी सुहाना की बाते सुनकर ऐसा लगा था जैसे वो बड़ो जैसी बाते कर रही है और कभी-कभी सुहाना की बाते सुनकर ऐसा लग रहा था जैसे वह फाइव साल की बच्ची हो जिसे कुछ भी समज नहीं हो ये सोचकर युवराज ने एक नजर सुहाना को देखा जो तकी एक उकसकर गले लगा कर सो गई थी ये देखकर वह एक नजर लाइट को देखा फिर चुकचाप अपनी आँखों को बंद करके सोने की कोशिश करने लगा अगले दिन सुबह का समय कौशल या गोयल गायत्री गोयल के साथ बैट कर बाते कर रही थी तभी गायत्री गोयल का नजर नंदिनी पर गया जो ललकडाते हुए चल रही थी नंदिनी को ललकडा कर चलते हुए देखकर गायत्री गोयल परेशान भरी आवाज में कहती है नंदनी ये तुम्हें क्या हुआ है तुम्हें जो चोट लगी थी कैची से वो तो ठीक हो चुका था ना गायतरी गोयल की बात सुनकर नंदनी को कल का सीन याद आया कैसे सोहाना की वज़े से उसे वापस से चोट लग गया ये सोचते ही नंदिनी गायतरी गोयल के पास आकर उनके बगल में बैठते हुए कहती है आंटी उस दिन कैची से जो मुझे चोट लगी थी वह तो कब की ठीक हो गई लेकिन कल सुहाना की वज़े से मुझे वापस से चोट लगा आपको पता है कल जब मैं युवराज की साथ गार्डन में थी तब सुहाना मेरे युवराज को अपने साथ लेकर चली गई वह भी मेरी नजरों के सामने से आप सोचिए मुझे पर क्या बीत रही होगी आप तो जानती है ना मैं युवराज से कितना प्यार करती हूँ ये सब हो जाने के बावजूद भी मैं इस घर में रह रही है क्योंकि मैं युवराज को खुद से दूर नहीं देख सकती हूँ युवराज की शादी भले ही हो गई है लेकिन ये बात आप और मैं जानते हैं युवराज इस शादी को नहीं मानता है लेकिन कुछ लोग है जो चाहते हैं युवराज इस शादी को मान जाए ये कहकर नंदिनी कौशल्या गोयल को देखने लगी वही कौशल्या गोयल नंदिनी की बातों को समझ चुकी थी इससे पहले की कौशल्या गोयल नंदिनी से कुछ कहती तब ही गायत्री गोयल एक नजर कौशल्या गोयल को देखने के बाद नंदिनी से कहती है तुम सही कह रही हो लेकिन हम क्या ही कर सकते हैं यहाँ पर मेरी नहीं चलती है जिसकी चलती है वही सब कुछ करता है लेकिन तुम फिकर मत करो मैं जानती हूँ युवराज कभी भी उस पागल लड़की से प्यार नहीं करेगा युवराज आज भी तुमसे प्यार करता है वो पागल लड़की है जिसको बहुत जल्द हम घर से निकाल देंगे गायत्री गोयल की बात सुनकर नंदिनी के होटो पर शैतान बड़ा मुस्कुराहत नजर आने लगा वो शैतान भरी नजरों से गायत्री गोयल को देखते हुए कहती है मैं जानती थी आंटी कोई मेरा साथ दे या ना दे लेकिन आप मेरा साथ जरूर दोगी लेकिन आपको पता है जब सोहाना मेरे और युवराज के पास रहती है तब मेरे साथ कुछ न कुछ होता है कुछ दिन पहले जब सोहाना पहली बार ओफिस आई थी उस दिन भी मुझे चोट लग गया था और उस समय सोहाना भी वही मौजूद थी मैंने युवराज से कहा लेकिन युवराज नहीं मेरी बातों पर यकीन नहीं किया और जिस दिन मुझे कैची लगा था उस दिन भी मैं युवराज के साथ बाते कर रही थी सोहाना ने मुझे युवराज के साथ बाते करते हुए देख लिया था जिसके बाद जब युवराज वहां से चला गया तो मुझे वापस से चोट लगा और कल गार्टन में युवराज सुहाना की मदद कर रहा था ये देखकर मुझे अच्छा नहीं लगा इसलिए में युवराज के पास जाके उसे गले लगा ली तो वह लड़की आकर मुझे और युवराज को दूर कर दीक मुझे काफी गुसा आया लेकिन मैं अपने गुसे क को दवाई क्योंकि मैं जानती थी युवराज सुहाना से प्यार नहीं करता है वह बस सुहाना के सामने दिखावा कर रहा है बहुत जल्द वह सुहाना को घर से भी निकाल देगा जैसे ही युवराज को सुहाना वहां से लेकर गई तभी मेरे पैरों में फूयों वाला करना जानती है वो अपने जादू के तरीके से ऐसा कुछ कर देती है जिसे मुझे नुकसान हो जाता है और किसी को कुछ दिखाए भी नहीं देता उस दिन ऑफिस में भी मैंने युवराज को कई बार कहा लेकिन युवराज ने मेरी बातों पर यकीन नहीं किया सबको यही तबी पीछे से कड़क आवा जाया। मैंने पहले भी तुम्हें कहा था चाहे भगवान भी आकर मुझे कहे देगा तो मैं तुम्हारी बातों या फिर किसी की बातों पर यकीन नहीं करूँगा क्योंकि मैं जानता हूं सुहाना मर जाएगी लेकिन कभी भी ऐसा काम नहीं ये कहते हुए युब्राज अपने हाथों में घड़ी पहन कर उन सभी के पास आया। उन सभी के पास आने के बाद युब्राज अपनी मा को देखते हुए कहता है आप भले ही सुहाना को पागल कहूँ मुझे उससे कोई दिक्कत नहीं है वह आपको पागल देख रही तो सुहाना ने तुम्हें मारा है जो लड़की किसी का खून देखकर इतना डर लगी वह लड़की भला किसी को कैसे मार सकती है। तुम्हें पता है तुम्हें कल चोट लगा तो तुमने इतना बड़ा बवाल खड़ा कर दिया। वही कल सुहाना को भी चोट लगा था वह भी तुमसे ज़्यादा गहरा लेकिन उसने किसी से कुछ भी नहीं कहा. मैं तुमसे प्यार बहुत करता हूँ लेकिन इसका मतलब यह नहीं तुम अगर कुछ गलत बोलोगी तो मैं तुम्हारा साथ दूँगा. सुहाना के साथ तुम सबसे ज़्यादा में रह रहा हूँ वह सबसे ज़्यादा मेरे साथ रह रही है भले ही मैं उसके साथ रहना नहीं चाहता हूँ लेकिन इन कुछ दिनों से मैं उसे बहुत चुका है. अच्छी से पहचान. सुहाना को चोट लगा उसके बावजूद भी उसने किसी को कुछ नहीं बताया. वो तो भला था कि मैं और अनिकेत उस समय कमरे में थे. तो सुहाना का चोट हमें दिखाए दे दिया. वरना सुहाना हमें कभी बताती भी नहीं और तुम हलकी सी चोट को लेकर इतना बवाल कर रही हो. तुम कोई चोटी बच्ची नहीं हो जो इतना दर्द न नहीं हैरान होकर कहती है. ये तुम क्या कह रहे हो युवराज तुम ऐसा कह भी कह सकते हो. तुम्हें पता है ना मैं कितनी नाजुक हूँ. तुम भी तो मेरा बहुत देखभाल किये हो. सच में युवराज आज मुझे ऐसा लग रहा है जैसे सुहाना के आने की वज़े से तुम बदल रहे हो. तुम मेरे युवराज नहीं हो. ये कहकर नंदनी की आँखो में आसु आ गए. वो नम आखो से एक नजर युवराज को देखने के बाद वहाँ से चली गई. जब गायतरी गोयल ने देखा नंदनी रोते हुए गई है तो वो ही युवराज को देखकर हैरान होकर कहती है तुम्हें क्या हो गया है पहले तो तुम ऐसे बिलकुल भी नहीं थे सुहाना से तुम नफरत करते हो जिस लड़की को तुम अपने सामने देखना पसंद नहीं करते उस लड़की को तुमने घर में रखा है यहां तक कि अब तुमने उसे अपने कमरे में र तुम्हें नंदिनी के बारे में सोचना चाहिए। आप मेरी मा है इसलिए मैं आपको हजार बार समझाया हूँ उस इंसान को छोड़ दीजिए। कर मुस्कुराते हुई कहती है। मैंने तो पहले ही कहा था तुम तभी अपना मूल खोलना जब तुम अपनी तरफ से सही हो। तुम अगर मुझे एक बार कह देती तो मैं आमित को घर से निकाल चुकी होती। लेकिन सिर्फ तुम्हारे वजह से मुझे उस अपने बेटे को घर में रखना पर रहा है। ये जानने के बावजूद भी वल तुम से तो शादी कर लिया है। लेकिन बाहर और और औरतों के साथ रंगर लिया मनाता है। समभल कर रहना कहीं तुम्हारा वपती दूसरी बीवी और तुम्हारी सोतन्ना लेकर आए। फिर पता चला वो और उसकी दूसरी बीवी को तुम्हें ही इस घर से निकाला पड़ा क्योंकि इस समय इस घर का महारानी मैं हूँ और जो मैं बोलूगी वही होगा ये बात भी याद रखना ये कहकर कोशलिया गोयल वहां से चली गई। युबराज इस समय गुस्से में ऑफिस में बैठा हुआ था उसका भाई अनिकेट जब उसे पता चला घर पर क्या हुआ तो वह सब कुछ जानकर हैरान हो गया था। उसे यकीन नहीं हुआ उसका भाई सुहाना की तर्फदारी करते हुए अपनी मा से लड़ेगा अनिकेट जब युबराज के केबिन में आया तो उसने देखा युबराज गुस्से में लैप्टॉप पर काम कर रहा है युबराज को गुस्से में देखकर अनिकेट उसके प कहां देखो अनिकेट जो सच है उसे बोलना सीखना चाहिए सच भले ही करवा होता है लेकिन सच सच होता है सुहाना मेरी तिजोरी की चाबी है और अगर उसे घर में रखने के लिए मुझे किसी भी हद पार करना पड़ेगा तो मैं हद पार करने से नहीं रुकूंगा मेरी म ने सुहाना को घर से निकालने की बात की उसके बावजूद भी मुझे उनकी उस बात पर प्रॉब्लम नहीं हुआ मेरी शादी सुहाना से जैसे भी हुई हो सुहाना है मेरी पत्नी ही जब तक मैं उसे तलाक नहीं दे देता हूं तब तक सुहाना मेरे ही घर में रहेगी मैं नंदनी को हट करना नहीं चाहता हूँ, मैं जानता हूँ मुझे सुहाना के साथ देख कर उसे अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन उसे भी मेरी बातों को समझना चाहिए, मैं ये सब अपने मतलब के लिए नहीं कर रहा हूँ, बलकि अपने कमपनी को उपर करने के लिए कर र की है जिसे कुछ भी बनाना नहीं आता है उस दिन वर इसलिए इतना कुछ बनाई थी क्योंकि बस उसे एक ही डिजाइन बनाना आता था जिसके बाद घर में सभी को ऐसा लग रहा है सुहाना को कुछ भी नहीं आता है तुम्हें तो पता ही है मानव का वो सुहाना को यूज ब अनिकेट को अच्छा नहीं लग रहा था, खास करके ये जानकर उसका भाई सुहाना को अपने मतलब के लिए घर में रखा है, ये सोचकर अनिकेट उदासमन से कहता है, मैं जानता हूँ भाई आप ये सब क्यूं कर रहे हो लेकिन आपको भी एक बार सोचना चाहिए था, केट की बात सुनकर युवराज गुस्से में कहता है, वह पीछे क्यूं होगी जबकि वह मुझसे बहुत प्यार करती है, मैं भी उससे बहुत प्यार करता हूँ, मैं उसे खुद से दूर जाने नहीं दूंगा, सुहाना मेरी पतनी भले ही है, लेकिन मैंने कभी भी उससे अ दर लगता है, उसे घर में रहना है तो अब वह मेरे घर में रह सकती है, लेकिन मेरे घर में रहेगी तो मेरा काम करना पड़ेगा, और रही बात नंदिनी की नंदिनी मेरी जान है, मैं उसे बहुत प्यार करता हूँ, और मैं जानता हूँ, पूरा परिवार मुझे धोखा दे सकता है लेकिन मेरी नंदिनी मुझे धोखा नहीं दे सकती है। युवराज की बात सुनकर अनिकेट को बहुत गुस्सा आ रहा था। जिस वजह से वह गुस्से में युवराज से कहता है बस करो भाई नंदिनी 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 कर रहे हो। एक दिन यही नंदिनी आप आपको इतना बड़ा धोखा देगी जिसके बारे में आपको खुद उम्मीद नहीं होगा। वो लड़की जितना अच्छा दिखती है ना उतनी अच्छी है नहीं मैं और दादी बहुत अच्छी से जानते हैं। नंदनी तो बस आपके सामने दिखावा करती है। आपको तो म मैं और दादी आपसे ऐसा क्यूं कहते थे। ये कहकर अनिकेट गुस्से मैं वहां से चला गया। अनिकेट की बाते सुनकर और उसे वहां से जाते हुए देखकर युवराज गुस्से में अपना हाथ टेबल पर मारते हुए कहता है। ना जाने इस सुहाना ने मेरे भायों दादी को क्या खिला दिया है जिसके बाद से मेरी दादी जो नंदिनी पर यकीन करती थी अब वही नंदनी पर यकीन नहीं करती है। मैं जानता हूँ नंदनी थोड़ी हाइफाइ क्लास की है उसे छोटे कपड़े पहनना पसंद है जो मेरी दादी को अच्छे नहीं लगत इसका मतलब यह नहीं वह बस कपड़े में देखकर लोगों को जज करेगी मैं जानता हूं मुझे नंदनी से प्यार है और मैं ये भी जानता हूं नंदनी मुझे कभी धोखा नहीं दे सकती है उसने इतना ही कहा था तभी उसका नजर फोन पर गया जिस पर नंदनी का कॉल आय आज सुबह में उसने सुहाना की वजह से नंदनी को बहुत सुनाया था ये याद करते ही युवराज अपना सर हाथ रखते हुए कहता है ओ नो मैं गुसे में नंदनी को सुना कर तो आ गया लेकिन मैं तो ये भूल ही गया मुझे उससे मनाना भी था अगर वह मुझसे नार कि उसी समय नंदनी बहुत अच्छे से तैयार होकर घर से बाहर निकल रही थी तभी उसका नजर सुहाना पर गया सुहाना को हसते हुए कार्टून देखते हुए देखकर नंदनी को काफी गुस्सा आ रहा था क्योंकि उसे सुहाना की मुस्कुराहत देखकर बरदाश्ट नहीं हो रहा था वो ही एक नजर टीवी पर चले कार्टून को देखी फिर सुहाना के पास आकर कंच कस्ते हुए कहती है तुम यहां पर बैठकर बच्चो वाली कार्टून देखो और वहां पर मैं अपने युवराज की साथ बैठकर रोमेंस करूंगी आज तुम्हारी वहां से गुसे में चली गई नंदनी को वहां से जाते हुए देख कर और उसके बाते सुनकर सुहाना वापस से टीवी देखने लगी उसके एक अप्रेशन से ऐसा लग रहा था जैसे उसे नंदनी की बाते सुनकर कोई फर्क ही नहीं पड़ा उसे कोई मतलब ही नहीं हुआ नंदिनी की बातों को सुनने के बाद, थोड़ी देर बाद, युवराज नंदिनी को रस्टोरेंट लेकर आया हुआ था, क्यूंकि उसने सोचा था रात में दिन पर नंदिनी को लेकर आएगा लेकिन वह ये जानता था नंदिनी बहुत देर तक अगर नाराज रहेगी तो फ ये देखकर नंदिनी कनफ्यूज होकर युवराज से कहती है, तुम्हे क्या हुआ युवराज आज मेरे साथ लंच डेट पर आये हो, लेकिन तुम्हारे चेहरे पर कोई भी मुस्कुराहत नजर नहीं आ रही है, मैं जानती हूँ तो मुस्कुराते नहीं हो लेकिन पहले जब तुम मेरे साथ डिनर पर आते थे, लंच पर आते थे, तुम्हारे चेहरे पर एक सुकुन दिखाई देता था, लेकिन आज वह सुकुन मुझे कहीं भी दिखाई नहीं दे रहा है, क्या तुम्हें खुशी नहीं हो रही है मेरे साथ लंच करने में, नंदनी की बाते उसे घर से नहीं निकाल सकता हूँ और मैं जानता हूँ तुम्हें सुहाना को मेरे साथ देख कर अच्छा नहीं लगता है और ऐसे में मुझे कभी-कभी गुस्से में तुम्हें डांटना पड़ता है आज तो मैंने गुस्से में मां को भी सुना दिया सोहाना एक दरपोक लड़की है बेवकूफ लड़की है उसे दुनिया की कोई खबर नहीं है और ऐसे में अगर मैंने उसके साथ कुछ भी गलत किया तो दादी मुझ पर बहुत गुसा होगी तुम जानती हो ना मैं अपने बिजनेस को लेकर कितना सोचता हूँ अगर मेरे बि निशान रहने लगे हो वैसे भी सुहाना बहुत अजीब है नंदनी की बात सुनकर युवराज कनफ्यूज होकर कहता है तुम्हारे कहने का मतलब क्या है युवराज की बाते सुनकर नंदनी गहरी सांस लेकर कहती है युवराज तुम्हें तो याद होगा जब सुहाना पह मेरे साथ रहती हूं तो मेरे साथ कुछ ना कुछ होता है। इसनी मासूम तुम्हें दिखेगी नहीं। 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 युवराज को ऐसे बहार जाते हुए देख नंदनी हैरान रह गई। उसे उमीद नहीं था। युवराज उसे ऐसे रेस्टोरेंट में अकेले छोड़ कर जाएगा। ये सोचकर नंदनी गुसे में दात पिसकर खुद से कहती। युवराज ये तुम ठीक नहीं कर रहे हो। तुम पहले वाले युवराज नहीं हो। जब से सुहाना तुम्हारी लाइफ में आई है तब से तुम बदल रहे हो। अगर ऐसे ही रहा तो तुम मुझे भूल जाओगे। नहीं मुझे कुछ भी करके सुहाना को घर से निकालना होगा। वरना वो लड़की मुझसे तुम ही छिन लेगी। ये कहकर नंदनी गुसे में वहां से उठकर रस्टोरंट से बहार निकली। वही दूसरी तरफ, फोन पर अनिकेट से बात करने के बाद युवराज तुरंट घर आ गया जैसे ही वह घर आया उसने देखा सभी घर वाले एक साथ खड़े हैं। उन सब को एक साथ देखकर युवराज ने कौशल्या गोयल से कहा। क्या हुआ है उसे? कहा है वह? युवराज की बात सुनकर कोशल्या गोयल उसे देखते हुई कहती है। फिर अचानक से वह अपने कमरे में चली गई। अपने कमरे में चले गया जैसे ही वह अपने कमरे में आया उसने देखा सोहाना बैग पर लेटी हुई है और उसकी आखे बंध है डॉक्टर सोहाना का इलाज कर रहे थी देखकर युवराज अनिकेट के पास आया अनिकेट ने जैसे ही युवराज को देखा तो वो परेशान होकर कहने लगा भाई देखो ना पता नहीं भावी को क्या हो गया जब मैं कमरे में आया तो मैंने देखा भावी बातरूम में सो रही थी अचानक से भावी बातरूम में मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा है अनिकेट को परेशान देखकर युवराज गहरी सांस लेकर कहता ह तुम फिकर मत करो डॉक्टर उसका चेकप कर रहा है। युवराज ने इतना ही कहा था तभी डॉक्टर सुहाना को इंजेक्शन लगाने के बाद युवराज को देखते हुए कहते हैं। मिस्टर गोयल इन्हें थंड लगी हुई है जब इन्हें थंड पानी से इतने ही इलजी है तो फिर यह इतनी लापरवाह कैसे हो सकती है। उपर से इनके बॉड़ी के कई हिस्सों पर चोट के निशान भी हैं जिसको देखकर साफ पता चल रहा है। उसका इलाज कभी भी नहीं करवाया गया है। ऐसे में इनके बॉड़ी में बहुत सारे इंफेक्शन फैल चुके हैं। इतनी बड़ी लापरवाही आप लोगों को नहीं करनी चाहिए आपको पता भी है इस लापरवाही का नतीजा क्या हो सकता है इनकी जान भी जा सकती है। डॉक्टर की बात सुनकर युवराज अनिकेट एक दूसरे को देखने लगा। युवराज को हैरानी हो रही थी सुहाना के चोट के बारे में सुनकर। उसे बिलकुल भी पता नहीं था सुहाना के बॉड़ी पर जितने भी चोट के निशान है उस पर कभी भी इलाज नहीं करवाया गया। हालांकि कल सोहाना ने उसे बताया था उसे कई बार चोट लगा है लेकिन उसे उस चोट का एहसास नहीं हुआ ये सब सोचकर युवराज डॉक्टर से कहता है डॉक्टर ये लड़की को आय हुए हमारे घर में कुछ दिन हुए है तो हमें कैसे पता चलता है इसे चोट लगी है या नहीं और उपर से इस लड़की ने खुद कहा है इसे जो भी चोट लगता है उसका दर्द इसे महसूस नहीं होता है तो अब आपी बताए जब इसे खुद ही दर्ड महसूस नहीं होता है तो ये हमें कैसे बताएंगी वो तो कल मैंने इसके हाथों पर चोट के निशान देख लिया था तो मैं इसके हाथों पर दवाय लगा दिया लेकिन इसने मुझे कभी नहीं बताया अपनी और चोटो के बारे में मुझे एक बात बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा है इस लड़की को जब लगता है तो उसके बावजूद भी इसे दर्ड महसूस क्यों नहीं होता है इतना गहरा चोट लगने के बाद भी इसे कोई दर्ड महसूस नहीं हुआ ऐसा कैसे पॉसिबल है युवराज की बाते सुनकर दॉक्टर हरान रह गया उसे यकीन नहीं हो रहा था सुहाना के बारे में ये सब जानकर वो हरान होकर युवराज को देखते हुए कहते हैं क्या कहा आपने इन्हें चोट लगती है और इन्हें खुद ही दर्ड महसूस नहीं होता है ये तो बहुत critical problem लग रही है आई मीन आजकल नॉमल इंसान को हलकी सी injection भी लग जाए तो वो इंसान उसमें भी चिलाने लगता है और आप कह रहे हैं इनको गहरी चोट लगती है तो उसमें भी इन्हें दर्ड नहीं होता डॉक्टर की बात सुनकर युवराज गहरी सांस लेकर कहता जी आप सही समझे इसी ये तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ क्या कभी आपको ऐसा patient मिला है जिससे इस तरह की problem हो क्यूंकि मैंने अपनी लाइफ में पहली बार एक ऐसे इनसान को देखा है जिसको चोट लगने पर दर्ड महसूस नहीं होता युवराज की बात सुनकर डॉक्टर ने सुहाना को देखा सुहाना की आँखे अभी भी बन थी ये देखकर डॉक्टर युवराज को देखते हुई कहते हैं देखिए मिस्टर गोयल मैं तो आज तक ऐसे patient का इलाज नहीं किया और नहीं मेरे पास ऐसे patient आये हैं लेकिन हा मैंने एक किताब में पढ़ा था ऐसे इनसान होते हैं बट वह बचपन से ऐसे नहीं होते हैं बल्कि उनके साथ जो हादसा होता है वह उनको ऐसा बना देता है शायद इनके अतीत में ऐसा कुछ हुआ होगा जिसके बाद ये दर्द सहना या फिर किसी को दर्द में देखना इन सबसे कोई फर्क नहीं पड़ता होगा और ऐसे लोग ज्यादातर लोगों से बहुग दर्ते हैं दूसरों को चोट में देखकर इनको ऐसा लगता है जैसे वह चोट उनको लग रही है और जब खुद की बॉडी पर चोट लगेगी तब उनको पता भी नहीं चलता है डॉक्टर की बात सुनकर युवराज हैरान होकर कहता है exactly सुहाना के साथ भी ऐसा ही होता है सुहाना को कल चोट लगा था उसने किसी को कुछ भी नहीं बताया यहां तक कि उसने खुद कहा वर्चोट उसे कब लगा पता भी नहीं चला बलकि उसका वर्चोट काफी गहरा था और वही दूसरी तरफ जब घर में किसी को चोट लगता है तो वह उस चोट को देख कर दरने लगती है यहां तक कि वह बाहर जाने से भी दरती है लोगों को देख कर वह पीछे हज जाती है युवराज की बाते सुनकर डॉक्टर गहरी सांस लेकर कहते हैं इसका मतलब यही है ऐसे कुछ लोग हैं जिससे ये बहुत दरती है जैसे मैंने एक किताब में पढ़ा था उसमें ये भी लिखा था जो उस तरह के पेशेंट होते हैं उनको ऐसे प्रबल में सबसे ज़्यादा दर पुलिस आर्मी डॉक्टर से दर लगता है खास करके जब उस पेशेंट को पता हो उसके सामने खड़ा इंसान पुलिस डॉक्टर आर्मी हो जरूरी नहीं कि उस पेशेंट को उन तीनों से दर लगे हो सकता है उन तीनों में से कोई एक ही ऐसा हो जिससे उस पेशेंट को दर लगता है वैसे आप पता करके देखिए इनको सबसे ज़्यादा किस इंसान से डर लगता है पुलिस डॉक्टर या फिर आर्मी ओफिसर जिस इंसान से इन्हें डर लगेगा समझ जाएगा अतीत में जरूर उसी इंसान के साथ इनका कुछ हुआ होगा जिस वजह से वह वैसे इंसान को देखकर डरती है और अंजान इंसान में भी उसी को देखती है और हाँ मैं आपको रिपोर्ट के जरिए ज़्यादा कुछ बता नहीं सकता क्योंकि इनको उतनी कोई बीमारी नहीं है लेकिन इसके बॉडी पर चोट है वह इनकी बीमारी का कारण बन सकती है तो आगे से ध्यान दीजिएगा मैं अभी कुछ दवाए देकर जा रहा हूं जिसे आप दिन में करीबन चार बार इनके उस चोट पर लेगाएगा क्योंकि यह चोट बहुत पुराना है और इनफेक्शन फैल चुका है डॉक्टर की बात सुनकर युवराज ने अनिकेत को देखा जो परेशान भरी नसरों से उसे देखा था फिर डॉक्टर को देखते हुए कहता है इतना कुछ हुआ तो क्या ये बात सुहाना को याद रहेगा क्योंकि उसका बातरूम में जाकर सो जाना वह भी थंडे पानी में ये रिस्क वाली बात होती है क्योंकि एक तो वह इंसान खुद ऐसा करता है या फिर गलती से वह बातहतब में गिरता है युवराज की बात सुनकर अनिकेत उसे देखकर कहता है पर भाई अगर भाभी फिसल कर गिरती तो वहाँ पर कुछ ऐसे निशान बनते जब मैं बातरूम गया तो मैंने देखा भाभी बड़े आराम से सो रही है ऐसा लग रहा था जैसे वह खुद बातब में गई हो क्योंकि आमतोर पर जब कोई इंसान फिसल कर गिरता है तो वह उल्टे तरीके से गिरता है ना कि बड़े आराम से सोते हुए और भाभी को जब मैंने देखा वह बड़े आराम से सो रही थी तो इसका मतलब यही है भाभी खुद अंदर गई थी यहां तक की पानी भी भर चुका था जो उनकी आँखों तक पाउच चुकी थी अब तो भाभी उठेगी तभी हमें पता चल सकता है आखिर उन्होंने ऐ सक्तियों किया अनिकेट की बात सुनकर युवराज सोच में पढ़ गया क्योंकि यह बात तो सच था सुहाना फालतू का सुसाइट करने की कोशिश नहीं करेगी और ऐसे में उसका खुद बात तब अंदर जाना यह कोई इत्तेफाक नहीं हो सकता है जरूर कोई बात है जिस इस वजल से सोहाना को ऐसा कदम उठाना पड़ा ये सोचकर युवराज डॉक्टर से कहता है ठीक है डॉक्टर आपने हमें इतना बताया मैं इस बारे में सोचुगा और हार जिस किताब के बारे में आप बात कर रहे हैं वो किताब आप मुझे भिजवा दीजिएगा मुझे उस किताब पढ़ कर पता करना है ऐसे पेशेंट को कैसे संभाला जाता है जैसा कि आपने कहा है सोहाना के साथ हतीत में कुछ हुआ होगा तो यह मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ इसके साथ हतीत में बहुत कुछ हुआ होगा फिलहाल जिसके बारे में मुझे बिल्कुल भ वैसे इनका अभी आपको ध्यान रखना पड़ेगा और हाँ इनको फिलहाल के लिए दो दिन तक मीठा खाने मत दीजिएगा वैसे तो मैं सब कुछ लिख दिया हूँ आप एक बार उसे पढ़ लीजिएगा ये कहकर डॉक्टर मुस्कुरा कर कमरे से बाहर निकल गा जैसे तो मुझे भाभी ऐसे मिली बातरूम में वैसे कही मानव भाई ने तो कुछ नहीं किया जिस वजह से भाभी ने ऐसा कदम उठाया क्योंकि कल भाभी ने कहा था मानव भाई उससे बद्तमीजी से बाते कर रहे थे और आप मानव भाई को बहुत अच्छी से जानते हो वो कै ऐसा इंसान है भले ही इस घर में उसे हम रखे हैं लेकिन ये बात आप भूल नहीं सकते हैं वो लड़कियों के साथ कैसा व्यवहार करते हैं अनिकेट की बात सुनकर युवराज बैट पर बैखते हुए सुहाना को देखा फिर अनिकेट से कहता है नहीं मानव ऐसा काम नही कुछ पा रही है जो बताना नहीं चाहती है लेकिन मैं पता करके रहूंगा आखिर वह ऐसा क्या छुपा रही है जो मुझे पता नहीं चल पा रहा सुहाना का युवाथरूम में जाकर सो जाना और खुद को नुकसान पहुँचाना यह कोई जानबूज कर भी खुद के लेकर कहता है वह सारी बाते मैं तुम्हें बाद में समझाओंगा तुम अभी कमरे से बाहर जाओ और कोई सुहाना के बारे में पूछे तो कह देना बिलकुल ठीक है और हां किसी को भी मेरे कमरे में आने मत देना किसी को भी मतलब नंदनी को भी नहीं युवराज की बात सीधे हौल में आया. जैसे ही वह हौल में आया उसने देखा घर की सभी लोग वहां बैठे हुए हैं. उन सभी के चहरे पर कोई भी परेशानी नजर नहीं आ रही थी. लेकिन कोशल्या गोयल के चहरे पर परेशानी साफ दिखाई दे रहा था. ये देखकर अनिकेत मुस्कुर चैन की सांस लेकर अनिकेत को देखते हुए परेशान भरी आवाज में कहने लगी. वैसे सुहाना बाथरूम में फिसल कैसे गई जहां तक मैं जानती हूँ यूवराज के बाथरूम का मार्बल इतना स्तर नहीं है जिससे कोई भी इनसान फिसल जाए. कोशल्या गोयल की बा जाहिर सी बाथ है बाथरूम में जाकर पागल वाली हरकत ही करेगी. जिसकी वजह से उसका पैर फिसल गया. गायतरी गोयल की बात सुनकर अनिकेत ने गुस्से में कहता है क्यू बेकार में आप भाबी के बारे में इतना बेकार शब्द बोलती हो. मैं जानता हूँ आपको भाबी नहीं पसंद लेकिन इसका मतलब यह नहीं आप कुछ भी बोलोगी. अगर भाई को पता चला आपने वापस से भाबी के खिलाफ कुछ भी कहा तो फालतू का भाई आप पर गुस्सा करेंगे फिर आप हमें ही कहोगी भाई आपसे प्यार नहीं करते हैं. अनिकेत की बात सुनकर गायतरी कोयल गुस्से में कहती है. तुम कुछ ज्यादा ही उस लड़की के चमचे बन रहे हो तुम्हारा भाई तो एक एहसान मान कर उस लड़की को घर में रखा है अगर वह लड़की बिजनेस प्रपोजल को अच्छी तरीके से नहीं बनाए होती तो. मैं आ इसका मतलब यह नहीं तुम बोलती जाओगी यह मत भूलो यहां पर मेरा राज चलता है. सुहाना का दिमाग तुम से तो बहतर ही चलता है तभी तो आज तक तुम कमपनी की कोई दूसरे में काम नहीं आई. लेकिन सुहाना यहां आते ही युवराज की कमपनी की उचाई को बढ़ाने लगी. एक ही बात बार बार दोहराने की जरूरत नहीं है सुहाना ही युवराज का मदद किया. तुम शायद भूल रही हो युवराज ने क्या कहा था किसी को भी इस बारे में पता नहीं चलना चाहिए किसी को भी मतलब घर के बाहर वाले लोगों को जिसमें नं तुम तब तक घर में हो जब तुम्हारा पती इस घर में है। कौशल या गोयल की गुस्से भरी बाते सुनकर गायतरी गोयल की नजरे नीचे हो गई। महाल काफी खराब हो रहा था। ये देखकर अनिकेत वो कौशल या गोयल के पास आकर उनके को पकड़ कर कहता है। दादी आप शांत हो जाए इस समय आपको गुस्सा करना ठीक नहीं है मैं जानता हूँ माने जो कहा है वह बहुत गलत था। मा की तरफ से मैं माफी मानता हूँ। आज के बाद माभावी के बारे में कोई भी गलत शब्द नहीं कहेगी यह मेरी गारंटी है। अनिकेत की बात स तुनकर कौशलया गोयल उसे देखते हुए कहती है। आज अपनी माँ को समझा दो अगली बार से सुहाना के दिमाग के बारे में कोई बात नहीं करेगी। वो कितनी इंटेलिजेंट है वह यहां पर सब जानते हैं लेकिन इसका मतलब यह नहीं। बोल बोल कर सभी को बता दिया जाए। ये कहकर कौशलया गोयल गुसे में वहां से चली गई। अनिकेट ने देखा उसकी दादी वहां से चली गई तो वो अपनी माँ को देखते हुए कहता है। इस समय आप खुद को शान्त करने की कोशिश करो मैं आप से यह नहीं कह रहा हूँ आप गलत हो लेक तो एक नौकरानी की तरह हूँ न इस घर में तुम लोगों ने मुझे नौकर समझ के रखा है। जब देखो तब चलाते रहते हो। कभी तुम्हारी दादी मुझ पर चलाती है। कभी तुम मेरे बच्चे मुझ पर चलाते हो। मैं आप से कुछ नहीं बोलूँगी लेकिन अगर मुझे कहीं से भी पता चला सुहाना मेरे घर को बरबाद करने के लिए आई है। तो मैं भूल जाओंगी मैं तुम लोगों से प्यार करती हूँ। उस समय बिनामा किसी से पूछे सुहाना की ऐसी हालत करूँगी ऐसी हालत करूँगी जिसका अंदाजा तुम में से कि को नहीं होगा। ये कहकर गायतरी गोयल गुस्से में वहां से चली गई। गायतरी गोयल की बात सुनकर अनिकेट अपना सिर पीट लिया। उसे अब समझ नहीं आ रहा था अपने परिवार को कैसे समझाए। क्योंकि अब उसका खुद का परिवार ही एक दूसरे से लड़ मत करो, मैं जानती हूँ इस समय अपने परिवार की हालत को देखकर तुम्हें अच्छा नहीं लग रहा है। लेकिन कोई बात नहीं बहुत जल्द हमारा परिवार भी एक हो जाएगा। नीतु गोयल की बात सुनकर अनिकेट मुस्कुरा कर कहता है। चाची आपने जो कहा ह अगर वह हो गया तो अच्छी बात है वरना आपको तो पता ही है भाई का गुस्सा कितना भायानक है अगर उन्हें अंदाजा हुआ घर में लड़ाई चल रही है। वह भी सुहाना भाभी को लेकर तो वह बहुत गुस्सा करेंगे हो सकता है। वह गुस्से में घर छोड़ नीतु गोयल के चेहरे पर शैतान भरा मुस्कुराहत नजर आने लगा। वह मुस्कुराते हुए एक नजर अनिकेत को देखी फिर चुपचाप वहां से चली गई। वहीं दूसरी तरफ युवराज का कमरा। युवराज अपने कमरे में बैट पर बैट कर लैपटॉक पर कोई उसके हाथ को पकड़ने की कोशिश कर रहा है। यह महसूस होते ही युवराज ने अपना सर घुमा कर सुहाना को देखा। तुहाना उठ चुकी थी यह देखकर युवराज अपने लैपटॉक को साइड किया फिर सुहाना को देखते हुए कहने लगा। तुम उठ देखा आप मेरे साथ बैठे हुए हो तो वह फिर से मुझ पर इलजाम लगाएगी जो मैंने किया भी नहीं होता है वह उनके बारे में भी बोलती रहती है। सोहाना की बात सुनकर युबराज गहरी सांस लेकर कहता है तुम उसकी फिक्र मत करो नंदनी मुझसे बहुत प्यार करती है मैं उसे समझा दूँगा तो समझ जाएगी लेकिन तुम मुझे ये बताओ जब मैं तुम ही कमरे में सोने का पमिशन दे दिया था तो तुम बातरू जो बातरूम में जाकर सो जाओंगी सोहाना की बेतु की बाते सुनकर युबराज हैरान रह गया क्योंकि अगर सोहाना गलती से भी बातरूम में सोने की कोशिश करती तो उसे याद रहता पर यहां तो सोहाना ऐसे बात कर रही है जैसे उसे खुद भी पता नहीं था वह बा आ गया था तो उसे तुम बात्रूम में सोती हुई मिली। युवराज की बात सुनकर सोहाना सोच में पड़ गई। जहा तक उसे याद था। लास्ट टाइम वह नीचे बैट कर कार्टून देख रही थी उसके बाद तो वह वही सो गई। ये सोचकर सोहाना हसते हुए कहती ह क्या आप मजाग कर रहे हैं ना। क्योंकि मुझे याद है मैं लास्ट टाइम कार्टून देख रही थी और उसी समय आपकी गल्फ्रेंड नंदिनी भी बाहर जा रही थी उसने मुझे बताया था वह आपके साथ बाहर लंच करने जा रही है। वर चली भी गई उसके बाव क्यों कर रही है। आम तौर पर अगर सुहाना की जगल कोई भी लड़की होती है तो उसे सब कुछ याद होता। या सुहाना को भी याद होता लेकिन सुहाना तो साफ कह रही है वह नीचे कार्टून देखते देखते सो गई। ये सब सोचकर ना जाने क्यों युवराज को सुहाना के लिए बहुत अजीब लग रहा था। उसे ऐसा लग रहा था जैसे सुहाना को कोई बीमारी है। ये सोचकर अचानक से युवराज को डॉक्टर की बात याद आया। वह तुरंट सुहाना को देखते हुए कहता है। अच्छा वह सब तो ठीक है चलो मान लिया तुम कार्टून यह infection फैल चुका है जब तुम्हें चोट लगा था तब क्या तुमने उसका दवाई नहीं लगाया या किसी से तुमने कहा नहीं तुम्हें चोट लगा है। युवराज की बात सुनकर सुहाना अपने टिम्टिमाती आँखों से उसे देखते हुए कहती है। मुझे महसूस नहीं होता। आपको पता है घर में जो एक अंकल थे वो जब मेरे चोट देखते थे तब जाकर मुझे पता चलता था। मेरे बॉड़ी के हिस्सों पर चोट के बहुत सरे निसान है। उन्होंने मुझे दवाई भी दिया लेकिन मुझे दवाई लगाना नहीं आता था। इ लेकिन इसमें बड़ी बात क्या हो गई है तो मेरे लिए बहुत नॉमल सी बात है ये कहकर सुहाना मुस्कुरा कर युवराज को देखने लगी।